सो हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है S P I L Official पे। तो जैसा कि आप सभी लोगों ने थंबनेल और टाइटल में तो देख ही लिया होगा कि हमारा जो आज का ये रिव्यू है वो होने वाला है एक Refrigerator के ऊपर। तो चलिए बिना टाइम को बर्बाद करे स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस रिव्यू को। तो जैसा कि आप सभी लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि हम जिस Refrigerator पे आज रिव्यू कर रहे हैं वो है हायर कंपनी का। तो चलिए सबसे पहले कर लेते हैं इस Refrigerator के बॉक्स का रिव्यू। हालांकि जो इसका बॉक्स है वो एक प्लेन ब्राउन कलर का है और यहाँ पे जो है कुछ कुछ प्रिंट्स उस बॉक्स के ऊपर दिए गए हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बॉक्स में ऊपर की तरफ यहाँ पे कुछ सिंबल्स को प्रिंट करा गया है और उसी के साइड में यहाँ पे लिखा गया है फ्रंट। तो ये वाला जो साइड है वो बॉक्स का फ्रंट साइड है और यहाँ पे जो ये फ्रंट लिखा गया है वो इसलिए लिखा गया है ताकि जो लोग इस फ्रिज को कैरी करें उन लोगों को पता रहे कि ये जो Refrigerator का डोर है वो किस साइड पे है। सो, यहाँ पे आप नीचे की साइड देख सकते हैं लिखा गया है कंपनी के नाम को उसके टैगलाइन के साथ जो कि है इंस्पायर्ड लिविंग। और उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं Refrigerator को अलग-अलग लैंग्वेजेस में लिखा गया है और यहाँ पे टोटल 22 लैंग्वेजेस में Refrigerator को लिखा गया है। और उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे जो है बॉक्स की कैरिंग कैपेसिटी लिखी गई है और मेड इन इंडिया लिखा गया है। अब ये आप देख सकते हैं ये है बॉक्स का बैक साइड और यहाँ पे भी सेम प्रिंट करा गया है जो कि फ्रंट साइड पे किया गया था, बस यहाँ पे जो है फ्रंट की जगह बैक लिख दिया गया है। अब अगर हम बात करें इस बॉक्स के साइड की तो साइड्स में भी आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सेम ही प्रिंट है। यहाँ पे भी कंपनी के नाम को ही प्रिंट करा गया है, लेकिन यहाँ पे जो है आपको एक स्टिकर भी देखने को मिल जाता है जिस पे इस Refrigerator की पूरी डिटेल दी गई है, जैसे कि ये Refrigerator किस टाइप का है, इसका कलर, इसका वेट और इस Refrigerator का प्राइस भी आपको यहाँ पे दिया गया है। उसी के साथ यहाँ पे आपको इस Refrigerator की मैन्युफैक्चरिंग डेट भी दी गई है। और यहाँ पे आप दूसरी साइड पे भी देख सकते हैं सेम ही प्रिंट करा गया है और वो सेम ही जो स्टिकर है उसको लगाया गया है जिसमें इस Refrigerator की इंफॉर्मेशन आपको दी है।
सो चलिए ये तो हो गया इस Refrigerator के बॉक्स का रिव्यू। तो चलिए अब करते हैं इस बॉक्स को अलग और निकालते हैं इस Refrigerator को इस बॉक्स के अंदर से बाहर। सो, ये है हायर कंपनी का 5 in 1 convertible refrigerator. सो, जैसा कि आप सब यहाँ पे स्क्रीन पे देख ही पा रहे होंगे कि ये जो Refrigerator है वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव लुक्स के साथ आता है। अगर बात करी जाए इस Refrigerator के कलर कॉम्बिनेशन की, तो जो इस Refrigerator का कलर कॉम्बिनेशन है वो है ब्लैक और ग्रे का। यहाँ पे इस Refrigerator का जो डोर है वो ब्लैक कलर में है और इसकी जो बाकी की बॉडी है वो ग्रे कलर में है। उसी के साथ यहाँ पे जो डोर है उसके ऊपर Floral Mirror टच भी दिया गया है, जिसकी वजह से जो इस Refrigerator का डोर है वो किसी भी मिरर से कम नहीं लगता है। सो चलिए अब बात कर लेते हैं इस Refrigerator के टाइप की। सो, ये जो Refrigerator है वो Frost Free टाइप का है और अगर मैं आपको Frost Free की जो डेफिनेशन है वो एक शब्द में देना चाहूँ तो वो होगा कि इस Refrigerator का जो फ्रिजर है उसकी जो साइड वॉल्स हैं उन पे आइसिंग नहीं होती है। सो बेसिकली जो Frost Free टाइप के रेफ्रिजरेटर्स होते हैं उनके जो फ्रिजर्स होते हैं उनकी साइड वॉल्स और जो उनका टॉप और बॉटम होता है वहां पे जो है आइसिंग नहीं होती है। इसी वजह से इन रेफ्रिजरेटर्स के अंदर आपको कोई भी डीफ्रोस्ट का बटन देखने को नहीं मिलता है। जबकि अगर बात करी जाए पुराने फ्रिजों की तो वहां पे आपको एक डीफ्रोस्ट का बटन देखने को मिलता था, क्योंकि वहां पे उनके फ्रिजर्स के अंदर जो है आइस जमा हो जाती थी।
सो, अब अगर बात करी जाए इस Refrigerator के कैपेसिटी के बारे में तो इसकी जो ग्रॉस कैपेसिटी है वो है 258 Liters की, लेकिन ये जो Refrigerator है आपको 278 Liters के अंदर भी अवेलेबल है। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा Refrigerator को सिलेक्ट कर रहे हैं। और अगर मैं बात करूं इस Refrigerator की स्टोरेज कैपेसिटी के बारे में, जो कंपनी इसकी स्टोरेज कैपेसिटी क्लेम करती है वो है 235 Liters की। यहाँ पे जो इस Refrigerator की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है वो है 182 यूनिट्स पर ईयर, क्योंकि ये जो Refrigerator है वो आता है आपका 3 Star Rating के साथ। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस Refrigerator का जो मॉडल नंबर है वो डिस्प्ले हो रहा है। सो, अब यहाँ पे अगर मैं इसके डोर्स पे थोड़ा सा क्लोजअप में जाऊं तो यहाँ पे इस Refrigerator के कुछ फीचर्स को लिखा गया है। सो, इनमें से जो पहला फीचर यहाँ पे लिखा गया है वो है 5 in 1 convertible refrigerator, जो कि ऑफ कोर्स इसके नाम के अंदर ही आता है कि ये जो Refrigerator है वो 5 अलग-अलग तरीकों से कन्वर्ट करके यूज करा जा सकता है। उसके बाद जो दूसरा फीचर यहाँ पे डोर पे प्रिंट करा गया है वो है 5 Star परफॉर्मेंस। तो ये जो Refrigerator है इसकी जो परफॉर्मेंस है वो ऑफ कोर्स 5 Star रेटेड है। और यहाँ पे जो तीसरा फीचर प्रिंट करा गया है वो है up to 12 hour cooling detention. So यहाँ पे ये जो 12 आवर कूलिंग डिटेंशन है वो इस Refrigerator के फ्रिजर को मिलती है एक शेल्फ के थ्रू जो कि पूरा का पूरा लिक्विड से बना हुआ है। सो, उसी की वजह से जो इसके फ्रिजर में कूलिंग रहती है वो 12 घंटे तक रहती है अगर इस Refrigerator को पावर सप्लाई ना दी जाए। और उसी के साथ यहाँ पे जो फोर्थ फीचर दिया गया है वो है ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का। सो, यहाँ पे जो ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है वो बेसिकली ये बता रही है कि आप इस जो फ्रिज है ये उसका जो Refrigerator और फ्रिजर है वो दोनों ही को आप इन्वर्टर के थ्रू चला सकते हैं।
इसका जो फ्रिजर है वो फैन के थ्रू चलता है और इसका जो Refrigerator है वो इसके कंप्रेसर के थ्रू चलता है। सो ये दोनों के दोनों फैन और कंप्रेसर जो हैं वो इन्वर्टर पे काम कर सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे आपको जो फिफ्थ पॉइंट दिया गया है वो है कनेक्ट होम इन्वर्टर, जो बेसिकली ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का ही एक पॉइंट है। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो सिक्स्थ पॉइंट दिया गया है वो है इसकी वारंटी पीरियड। सो बेसिकली अगर बात करी जाए इस पूरे प्रोडक्ट की वारंटी की, तो फिर इस फ्रिज की जो आपको वारंटी दी जाती है वो है एक साल की, लेकिन जो आपको इसके कंप्रेसर की वारंटी दी जाती है वो है पूरे दस साल की। लेकिन ये जो दस साल की वारंटी है वो सिर्फ कंप्रेसर पे ही वैलिड है। सो चलिए अब करते हैं इस फ्रिज को ओपन। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो फ्रिज है वो कंप्लीटली इस वक्त पैक्ड है। तो चलिए सबसे पहले तो हम इसकी जो रैप्स हैं उनको हटाते हैं और उसके बाद करते हैं इस Refrigerator का रिव्यू स्टार्ट।
सो इस फ्रिज में जो आपको सबसे पहली चीज़ मिलती है वो है इसकी यूज़र मैनुअल और इसका वारंटी कार्ड। उसी के साथ आपको यहाँ पे एक ट्रे भी मिल जाती है और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि इस फ्रिज में जो है एक लॉक भी दिया गया है, तो यहाँ पे आपको उस लॉक की चाबी भी मिल जाती है। सो चलिए अब करते हैं हम इस यूज़र मैनुअल को साइड में और देख लेते हैं इस फ्रिज के कुछ फीचर्स को। सो, इस Refrigerator में जो आपको एलईडी लाइट दी गई है वो एक वाइट लाइट है जो कि ड्यूरेबल भी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो दूसरा फीचर है वो है इसका स्लाइडिंग शेल्फ। सो इस Refrigerator के अंदर आपको टोटल तीन शेल्फ प्रोवाइड करे जाते हैं, जिसमें से जो एक शेल्फ आपको दिया गया है वो स्लाइडिंग शेल्फ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है एक कंप्लीट स्लाइडिंग शेल्फ आपको दिया गया है। सो ये जो स्लाइडिंग शेल्फ है वो दो रोलर्स के ऊपर काम करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्लाइडिंग शेल्फ के जस्ट नीचे दो रोलर्स को लगाया गया है और उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे आपको दो शेल्फ और भी दिए गए हैं जो कि Toughened Glass से बने हुए हैं।
और उसी के जस्ट पीछे की तरफ आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपको एक वाइट कलर का डक्ट कवर दिख रहा है जो कि इस Refrigerator के एयर डक्ट का कवर है। और उसी एयर डक्ट कवर के ऊपर यहाँ पे आपको टेम्परेचर कंट्रोल का ऑप्शन भी दिया गया है जो कि सिर्फ इस Refrigerator के लिए दिया गया है, यानी कि इस टेम्परेचर कंट्रोल से आप इस फ्रिज का जो फ्रिजर है उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। ये जो कंट्रोलर आपको दिया गया है वो सिर्फ ये Refrigerator के लिए ही दिया गया है। और इसी टेम्परेचर कंट्रोल के जस्ट नीचे यहाँ पे आपको एक वीसी फ्रेश भी दिया गया है। सो, इन तीन शेल्फ के बाद आपको इस फ्रिज के अंदर मिल जाते हैं दो और बॉक्स, जिसमें से जो एक बॉक्स है वो है फ्रूट बॉक्स और जो दूसरा बॉक्स है वो है वेजिटेबल बॉक्स। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है फ्रेश बॉक्स जो कि वेजिटेबल के लिए दिया गया है, और जो दूसरा बॉक्स है वहाँ पे लिखा गया है फ्रूट बॉक्स जो कि फ्रूट्स के लिए दिया गया है। और यहाँ पे भी जो Glass यूज़ करा गया है वो है Toughened Glass. यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वेजिटेबल बॉक्स है उसकी जो कैपेसिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। और उसी के साथ यहाँ पे जो फ्रूट बॉक्स है वो भी एक नॉर्मल कैपेसिटी के साथ आपको मिल जाता है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस Refrigerator के साइड में आपको एक स्विच भी दिया गया है जो कि इस Refrigerator की जो एलईडी लाइट है उसको ऑन ऑफ होने में मदद करता है जब आप इस Refrigerator का जो डोर है उसको क्लोज या फिर ओपन करते हैं। सो, इसी के साथ यहाँ पे जो इसके Refrigerator के कंपार्टमेंट्स हैं वो ख़त्म होते हैं। सो, चलिए अब देख लेते हैं हम इस Refrigerator के डोर साइड वाले कंपार्टमेंट्स को भी। सो, यहाँ पे आपको डोर साइड में तीन रैक्स दिए जाते हैं, जिसमें से जो एक रैक है वो मेन रैक है जिसमें आप बड़ी बोटल्स को रख सकते हैं, और बाकी के जो दो रैक हैं वो रेफरेंस रैक हैं, यानी कि यहाँ पे जो है आप छोटे जो जूसेस आते हैं उनको रख सकते हैं या फिर जो छोटी बोटल्स होती हैं उनको भी यहाँ पे रख सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पे जो आपको वारंटी कार्ड और जो इसकी यूज़र मैनुअल थी उसके साथ एक ट्रे आपको मिली थी वो भी आप यहाँ पे रख सकते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस डोर के बिल्कुल एंड में तीन इमेजेस को भी प्रिंट करा गया है, जो कि इस डोर का जो लुक है उसको थोड़ा सा और इन्हेंस कर रहे हैं। और यहाँ पे आप इस डोर की जो गैसकेट है उसको भी देख सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे जो इस डोर के अंदर इंसुलेशन का यूज़ करा गया है वो है पीएसयू इंसुलेशन। सो जो पीएसयू इंसुलेशन है वो होती है पॉलीयूरेथेन रिजिड फोम। सो ये जो फोम है वो अप्रॉक्सीमेटली जो है वो 6.5 सेंटीमीटर के अराउंड है और ये जो है वो यूज़ करा गया है इसके डोर्स के लिए। सो, यहाँ पे आपको इस Refrigerator के दरवाजे पे जो है एक होल भी दिया गया है जो कि है इस Refrigerator को लॉक करने के लिए। सो, चलिए ये तो हो गया है Refrigerator का रिव्यू। तो अब करते हैं हम इसके फ्रिजर का रिव्यू। सो, यहाँ पे आप सब लोग देख सकते हैं इस फ्रिजर का जो दरवाज़ा है उस पे आपको यहाँ पे एक लॉक दिया गया है जो कि इस फ्रिज का लॉक है। सो, ये जो लॉक है वो इस फ्रिजर के दरवाजे को और इस Refrigerator के दरवाजे को जो है लॉक कर देता है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक वाइट कलर का यहाँ पे कुछ डिज़ाइन दिया गया है जिसमें एक होल आपको दिया गया है और उसके जस्ट नीचे यहाँ पे इस Refrigerator के दरवाजे में भी आपको एक होल दिया गया है। यानी कि ये जो फ्रिजर का दरवाज़ा है यहाँ से एक जो है रॉड टाइप का कुछ इसके अंदर से निकलेगा और यहाँ पे जा कर के वो फंस जाएगा और जो ये दोनों ही दरवाजे हैं वो लॉक हो जाएंगे। सो चलिए अब चलते हैं इस फ्रिजर के रिव्यू की तरफ। सो यहाँ पे आपको जो इस फ्रिजर के अंदर सबसे पहली चीज़ देखने को मिल जाती है वो है ये आइस मेकर। सो ये जो आइस मेकर है वो आपको कंपनी साइड से ऑफर किया जाता है इस फ्रिज के फ्रिजर के साथ। सो यहाँ पे जो है आप पानी डाल करके नॉर्मल जो है आइस क्यूब्स को जमा सकते हैं और उसे इस बॉक्स के अंदर रख सकते हैं। सो चलिए इस आइस मेकर को हम कर देते हैं साइड में और फिर जो है करते हैं इस फ्रिजर का रिव्यू। सो, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया कि ये जो फ्रिज है वो एक Convertible फ्रिज है और यहाँ पे आप देख भी सकते हैं इसके जो फ्रिजर है उस पे भी लिखा गया है Convertible और उसी के जस्ट साइड में यहाँ पे आपको एक कंट्रोलर दिया गया है जिसमें आपको टोटल चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें जो पहला ऑप्शन आपको दिया गया है वो है सुपर फ्रिजर का, जो दूसरा ऑप्शन आपको दिया गया है वो है नॉर्मल का, और जो तीसरा ऑप्शन आपको दिया गया है वो है एनर्जी सेविंग का, और जो चौथा ऑप्शन आपको दिया गया है Convertible का। सो, बाकी के जो तीन ऑप्शंस हैं यहाँ पे वो तो नॉर्मल है, बट जो फोर्थ ऑप्शन है वो है Convertible का, यानी कि अगर आप इस फोर्थ ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो फिर जो है आप इस फ्रिजर का जो टेम्परेचर है उसको बराबर कर सकते हैं अपने Refrigerator के टेम्परेचर से, यानी कि आप कंप्लीट इसको एज अ Refrigerator भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको ये जो दो बॉक्स दिख रहे हैं ये जो हैं इसी के थ्रू जो है गैस जो है वो यहाँ से बाहर आती है और ये जो फ्रिजर है वो ठंडा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो फ्रिजर है उस पर थोड़ा सा पानी भी है, बिकॉज ये जो फ्रिज है वो पहले थोड़ी देर ऑन भी हमने करके देखा, जिसकी वजह से जो इसका फ्रिजर है वो मात्र एक घंटे के अंदर ही ठंडा हो गया। और यहाँ पे जो है बहुत सारा आप देख सकते हैं पानी हमारे हाथ पे भी दिख रहा होगा। सो, आप देख सकते हैं, अंदाज़ा तो आप लगा ही सकते हैं इससे कि हमने सिर्फ एक घंटे फ्रिज को चलाया और उसके बाद भी इतनी ज़्यादा कूलिंग इस फ्रिज ने दी। सो, यहाँ पे नीचे की साइड आप देख सकते हैं एक प्लेन रैक आपको दिया गया है जिसमें आप कोई भी सामान रख सकते हैं अप टू थ्री के जीज, थ्री के जीज तक का ही इसमें जो है कैपेसिटी आपको मिलती है। और यहाँ पे जो है आपको एक शेल्फ दिया गया है। ये जो शेल्फ है इसके अंदर जो है लिक्विड को भरा गया है। ये जो शेल्फ है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी है और ये जो है कम्प्लीटली लिक्विड से भरा गया है। और अब देख लेते हैं हम इस फ्रिजर के डोर साइड को। सो, इसके डोर साइड पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको टेम्परेचर सेटिंग्स की कुछ गाइड्स दे रखे हैं और बाकी जो फंक्शंस हैं इस फ्रिजर और इस Refrigerator के उसके भी गाइडेंस आपको दे रखी है। सो, अगर आपको किसी भी तरीके का इसका जो स्विचेस हैं वो समझ नहीं आते तो फिर आप यहाँ से देख करके भी उनको अकॉर्डिंग टू द सीजन्स आप उसको सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको तीन सीजन्स के बारे में बताया गया है, समर, मॉनसून और विंटर। सो ये जो सेटिंग आपको दे रखी है वो है फ्रिजर वाले कंपार्टमेंट की, और जो दूसरी सेटिंग आपको दे रखी है वो है Refrigerator वाले कंपार्टमेंट की। सो ये जो चीज़ है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और ये जो है वो आपको इसके फ्रिजर के डोर में मिल जाएगी। और उसी के साथ यहाँ पे आपको फ्रिजर वाले डोर में भी दो बोतल रखने के रैक दिए जाते हैं, यानी कि आप यहाँ पे भी जो है छोटे साइज़ की बोतलों को ईज़िली रख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा जो है पानी हो चुका है, बिकॉज मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जो फ्रिज है हमने ऑलरेडी एक घंटे पहले ऑन करके रख दिया था। सो, ये तो हो गए इसके फ्रिजर और Refrigerator का रिव्यू। सो चलिए अब जान लेते हैं इस फ्रिज के कुछ फीचर्स के बारे में। सो, इस फ्रिज के कुछ फीचर्स जो हैं उनमें से जो सबसे पहला फीचर्स है वो है इसका Convertible फीचर, यानी कि ये जो फ्रिज है वो five in one convertible fridge है। जो इसका Refrigerator है और जो इसका फ्रिजर है उसके टेम्परेचर को हम अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जो इसका दूसरा फीचर है वो है इसकी कूलिंग रिटेंशन का, यानी कि ये जो फ्रिज है वो अपनी जो कूलिंग है वो अप टू ट्वेल्व आवर्स भी मेंटेन करके रख सकता है। और उसी के साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, यानी कि आप इस Refrigerator को तो इन्वर्टर के थ्रू चला ही सकते हैं, उसी के साथ यहाँ पे जो इसका फ्रिजर है उसको भी आप इन्वर्टर के थ्रू चला सकते हैं, यानी कि इसके अंदर जो फ़ैन और कंप्रेसर आपको दिया गया है वो दोनों ही इन्वर्टर के ऊपर चलाए जा सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे जो है कंपनी साइड से आपको इस पूरे प्रोडक्ट की, यानी कि इस पूरे फ्रिज की एक साल की वारंटी दी जाती है, और जो दस साल की वारंटी होती है वो होती है इस Refrigerator के कंप्रेसर की। और यहाँ पे जो बाकी के कुछ फीचर्स हैं वो हैं इसका वीसी फ्रेश टेक्नोलॉजी, और यहाँ पे आपको इस फ्रिज में जो फ्रिजर दिया गया है उसमें टर्बो आइसिंग का भी यूज़ करा गया है, यानी कि उस फ्रिजर में जो है वो जो बर्फ़ है वो बहुत जल्दी जम जाएगी नॉर्मल फ्रिज के कंपैरिजन में। और उसी के साथ यहाँ पे आपको थ्री डायमेंशनल एयर सप्लाई भी दी गई है। प्लस यहाँ पे आपको एक कंपार्टमेंट भी दिया गया है जिसमें आप जो है ब्यूटी प्रोडक्ट्स और जो मेडिसिन्स वगैरह होती हैं उनको प्रिजर्व कर सकते हैं, उनको रख सकते हैं। और इसका जो एक और फीचर है वो है कि जो इसके शेल्फ्स हैं वो Toughened Glass के बने हुए हैं, वो तो नॉर्मली हमने आपको पहले ही बता दिया है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हमने जो है फ्रिज को ऑन कर दिया है और यहाँ पे जो है इसकी एलईडी लाइट भी जल चुकी है, जिससे जो है फ्रिज के अंदर काफ़ी ज़्यादा लाइट आ चुकी है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप जो चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट अब देख पा रही होंगी। और उसी के साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं इस स्विच को जैसे ही हम अंदर की तरफ करते हैं जो एलईडी लाइट है वो बंद हो जाती है और जैसे ही हम इसको बाहर करते हैं जो एलईडी लाइट है वो ऑन हो जाती है। सो, अब जो है हमने इसकी पावर तो कनेक्ट कर दी है, लेकिन हम आपको सिर्फ एलईडी लाइट ही दिखा सकते हैं पावर के थ्रू। इसकी जो कूलिंग है वो हम वीडियो के थ्रू आपको नहीं दिखा सकते। सो, आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस Refrigerator के ऊपर और वीडियोस चाहिए तो फिर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। सो, अब अगर आपको इस फ्रिज को परचेज़ करना हो तो फिर आप सभी लोगों को पता है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक आपको दी गई है जिस पे क्लिक करके आप इस फ्रिज को परचेज़ कर सकते हैं। और उसी के साथ आपको आज का ये रिव्यू कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा।
So thank you for watching the video, like the video, subscribe the channel for the next video.